Samsung Galaxy J3 के Bootloader को अनलॉक करने का जो पहला मेथड है, इसमें आपको किसी भी तरीके के पीसी या लैपटॉप की ज़रूरत नहीं है। सारे स्टेप्स आपको डिवाइस पे ही करने हैं। सबसे पहले आप अपनी डिवाइस का बैकअप बना लीजिएगा, उसके बाद आपको डेवलपर ऑप्शन जो है Samsung Galaxy J3 का, वो आपको इनेबल करना होगा। तो इसके लिए आपको फ़ोन सेटिंग्स मेनू में जाना होगा, स्क्रॉल डाउन करिए बॉटम पार्ट पे, वहाँ पे आपको अबाउट फ़ोन दिखेगा। टैप करके उसके अंदर जाना है, वहाँ पे आपको बिल्ड नंबर दिखेगा। सात से आठ बार इस पर आपको लगातार कंटिन्यूसली टैप करते जाना है। फिर आप बैक करके देखेंगे मेन सेटिंग्स में, वहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है। डेवलपर ऑप्शन के अंदर आपको ओ ई एम अनलॉक ऑप्शन मिलेगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये स्विच ऑफ होगा, इसको आपको इनेबल कर देना है। इतना करने के बाद आपका जो Bootloader है Samsung Galaxy J3 का, वो अनलॉक हो जाएगा। मेथड टू, अच्छा मान लीजिए आपको ओ ई एम अनलॉक ऑप्शन नहीं मिल रहा है Samsung Galaxy J3 में, तब आपको नीचे बताए गए जो वीडियो में स्टेप्स हैं वो सारे फॉलो करने हैं। सबसे पहले ADB Fastboot driver जो है वो आपको पीसी लैपटॉप पे इंस्टॉल कर लेना है और उसके बाद आपको अपने Samsung Galaxy J3 को पीसी से कनेक्ट करना है यूएसबी केबल के द्वारा। फिर जब ये कनेक्ट हो जाए तो जहां आपने ADB को इंस्टॉल करा है, बाय डिफॉल्ट ये सी ड्राइव में होता है, आपको वो ओपन करना है और वहाँ एड्रेस बार में आपको CMD लिख के एंटर करना है। तो आपके सामने कमांड प्रॉम्प्ट विंडो खुल जाएगी। जब आपके सामने कमांड प्रॉम्प्ट विंडो खुल जाए तो वहाँ पे आपको पहला कमांड डालना है फास्टबूट स्पेस डिवाइसेस और आपको एंटर कर देना है। जैसे ही आप एंटर करेंगे आपको कुछ रैंडम स्ट्रिंग्स जो है वो पीसी पे दिखाई देंगी। इसका मतलब आपका फ़ोन जो है वो पीसी से सक्सेसफुली कनेक्ट है। उसके बाद आपको दूसरा कमांड डालना है फास्टबूट, फिर स्पेस, फिर OEM, फिर स्पेस, फिर अनलॉक और आपको एंटर प्रेस कर देना है। इतना करने के बाद आपके Samsung Galaxy J3 2018 का Bootloader जो है वो अनलॉक हो जाएगा। जब फाइनली अनलॉक हो जाए, प्रोसेसिंग खत्म हो जाए, तो आपको कमांड डालना है फास्टबूट स्पेस रिबूट और आपको एंटर कर देना है। आपका फ़ोन जो है वो सक्सेसफुली रिबूट हो जाएगा। Samsung Galaxy J3 का इतने स्टेप्स करने के बाद Bootloader सक्सेसफुली अनलॉक हो चुका है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं।